तो आज की वेडियो में मैं एक बीवरेज लेके आई हूँ शमर का चाहिम चल रहा है तो आप इसे इजली वे में बना सकते हैं आपको बस दो चीजों के जरूरत होगी मेंट और लेमन और सुगर तो नोमली सबके घर पे होता है तो मैं आज आपको मिंट लेमोनेट बनाना ब मिंट लेमोनेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लेमन का जूस लिया है लगबग मैंने 30-40 पत्तियां मिंट की लिए है यह फ्रेश मिंट है मिंट की डंठल को हटा देना है हमें सिर्फ लीव चाहिए यहां पर मैं दो लोगों के लिए बना रही हूं आप अपने टिस्क के अकॉर्डिंग थोड़ा ज्यादा मिंट ले सकते हैं और शुगर अब यहां पर मैंने एक चिल्ड मिक्सर जार लिया है मिक्सर जार को आप 10 मिनट के लिए फ्रीजर में चिल कर लें और उसमें मैंने म अब शुगर डाल रही हूं यहां पर मैंने फोर टेबल स्पून शुगर डाला है अपने टेस्क के अकॉर्डिंग थोड़ा ज्यादा कम भी ले सकते हैं अब मैंने इसमें एक लिमन का जूस आड़ किया है इसे मिक्षर जार को चला लेंगे और इसे स्ट्रें कर लेंगे अ अब मैं से शर्व करेंगे तो यहां पर मैंने जूस को आड़ कर दिया ग्लास में आप चाहें तो आइस्क्यूब भी आद कर सकते हैं आइस्क्यूब डालने के बाद मैंने एक लेमन के स्लाइस को ग्लास के कौर्णर में लगाया है और एक दो फ्रेश मिंट के लिए हमेश मिंट लेमोनेट में आड़ करेंगे तो हमारा समर के लिए एक बीवरेज बिल्कुल रेडी है समर में आप इससे इंजोई कर सकते हैं वे भी बहुत ही कम इंग्रेडियन के साथ तो प्लीज कमेंट में बताईए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी थांक्यू बबाई